कोई उसे ढूंड के लाए ना जाके कहा मैरा पट लिखाओ कोई बत लाए ना दोस्ते नमस्ते मैं तुशार गिटार काड़ी में आपका स्वाकत करता हूँ अंजाम मुवी का गाना है अभी जितने काया हुआ तीन कॉट्स है जी मेजर, सी मेजर और डी मेजर यह देखो यह बार कॉड में जी मेजर बार कॉड सी मेजर बार कॉड डी मेजर बार कॉड एक एक्सप्रिमेंट करते हैं दोस्तों यह जी मेजर पे बड़ी मुश्किल है होया मेरा दिल है यह पीच से थोड़ा अलग पीच पे हम लोग एक्सप्रिमेंट करते हैं अलग पीच पे गाने की, अलग पीच पे बजाने की कोशिश करते, compare करते, दोनों पीच में से कुन सा अच्छा लगता है, आपने इंट्रो में सुना, मैंने G major पे बजाया, पूरा गाना हम लोग करेंगे G sharp major पे, देखते, experiment करके, G sharp major पे करना है, तो हम लोगों को, एक नंबर के fret पे केपो लगाना पड़ेगा, यह लगा दिया केपो, तो G हो जाएगा G sharp major, C, C sharp major, और D हो जाएगा D sharp major, अलग पीच में गाना गाएगे, अभी, दोनों में से आपको कुन सा अच्छा लगता है, यह experiment, अपना सफल है कि फेल है, मुझे comment box में जरूर लिखना, अच्छा strumming pattern की भी मजा देखो, strumming pattern में यह गाना इतना प्यारा है, इतना मीठा है, strings mute करके downstroke भी बजाते, तो भी गाना बहुत प्यारा सुनाई देता है, बड़ी मुशकिल है, कोईा मेरा जिर है, कोई उसे डूंड के लाए ना, इतना प्यारा, इतना ब्यूटिफुल गाना है, इससे भी लोग इंप्रेस हो जाते, आप ट्राइ करके देखना जरूर, अच्छा अगर मैं G मेजर, G शार्प मेजर पकड़ता हूँ, और उसमें डाउन्स्ट्रोक के साथ गाना गाता हूँ, कितना ब्यूटिफुल लगता है न, कितना अच्छा लगता है सुनने में, आप भी कुशी जरूर करना, स्ट्रमिंग, मैं आपको दो तरीके के बताता हूँ, अब बहुत से मीटर में, अच्छा अच्छे स्ट्रमिंग सेट कर सकते, लेकिन ये गानी के लिए, मैं दो तरीके के स्ट्रमिंग बताता हूँ, पहला जो है, वो है, ये स्ट्रमिंग पैटन में भी, ये प्रूग्रेशन बहुत प्यारा सेट होता है, सुनने में बहुत अच्छा लगता है यह जारा भरा हुआ लगता है गाना इंट्रेस्टिंग हो जाता है यह भी थोड़ा स्पीड से है लेकिन प्रैक्टिस जरूर करना आप डाउन आप डाउन आप डाउन दोनों में से जो स्टर्मिंग पैटन आपको आछा लगता है वो pick करो उस पे गाना शुरू करो फिला हम लोग क्या करते है D sharp major पे गाना शुरू करते है और दूसरा वला strumming pattern मतलब जो down, up down, up down ये try करते ओके G sharp major पे गाना शुरू होता है चलो शुरू करते हैं लेकिन आप नए है अपना channel पहली बार देख रहे हैं से आपको confidence आजाएगा रहे यार मैं भी गिटार बजा सकता हूँ चलो फिर साथ-साथ गाना करते हैं गिटार ले लो हाथ में तीन ही तो कॉर्ड से ओके चलो शुरू करते हैं मैं जो ए दूसरा strumming pattern यूज करूंगा आपको अगर कुछ समझ में नहीं आता है तो comment box में जरूर मुझे लिखना क्योंकि मैंने आपको बताया और आपको समझा बिल्कुल समझाने ऐसा नहीं होना चाहिए आप मुझे comment box में जरूर लिखना सब्सक्राइब भी जरूर करना चलो शुरू करते हैं जी मेजर पे जी शार्प मेजर बड़ी मुश्किल है कोया मेरा दिल है कोई उसे ठूंड के लाए ना जाके कहा मेरा पट लिखा कोई बत लाए ना मैंनू या हसू करू मैं क्या करू दीवान गींगी हद से आगे उजर ना जाओ आखों में उसका चहरा कैसे उसे दिखलाओ दीवान गींगी हद से आगे उजर ना जाओ आखों में उसका चहरा कैसे उसे दिखलाओ तो है सबसे हसी ऐसा कोई भी नहीं मेरे खुदा उसकी अदा है बड़ी कात्य दिवाना है समा जागे है अर्मा मैं रूँ या हसून करू मैं क्या करू मैं रूँ या हसून करू सपनों में आने वाली माहों में कब आयेगी कितने दिनों तक मुझे को ऐसे वो तड़ पायेगी सपनों में आने वाली बागों में तब आयेगी कितने दिनों तक मुझे को ऐसे वो तड़ पायेगी देखू मुड के जिधर आये वो ही नजर मेरी डगर मेरा सफ़र तो मेरी मन्दिल मुझे नहीं पता जाया है क्या मैं साथ मैं रूँ या हसूर करू मैं क्या करूँ बड़ी मुश्किल है को या मेरा दिल है कोई उसे डूट के लाए ना जाके कहा मैं रपट लिखाओ कोई बत लाए ना मेरू या हसूर करू मैं क्या करूँ मेरू या हसूर करू मैं क्या करू बहुत बहुत चुक्रियां दोस्तों पूरे पेशन्स के साथ आपने पूरा गाना देखा आपको अच्छा लगा यह एक्स्पिर्मेंट पसंद आया तो कॉमेंट बॉक्स में मुझे जरू लिखना लाइक का बटन भी प्रेस करना और सच में अच्छा लगाओ तो अपने दोस्तों के साथ भी सेर करना नौलिज सब के साथ बाटना चाहिए यार बहुत बहुत चुक्रियां थैंक यू